कि अच्छ में जा रहे हैं वह है दोस्तों ब्रिक समेट 2023 आईए जानते हैं ब्रिक समेट 2023 क्यों चर्चा में है किलिए जो समपन हुआ है यह कहां पर संपन हुआ है जो मैं आपको बदादू के साथ की वर्ड ये सकते हैं तो आपको यह पर आपको अच्छे से भर करना है जो भी फैस्वर्शन इन्फरमिशन है उसको आपको नोंटकर नांना है सो देट के टॉपिक पे complete coverage आपका हो सके ठीक है आई यह सुरू करते हैं इस साल का जो जो यह annual summit होता है दोस्तों BRICS का यह अभी पंद्रियवा समिट हाली में संपन हुआ है ठीक है और यह तहां पे हुआ यह South Africa में संपन हुआ है ठीक है इसमें for Brazil है, B stand for Brazil, F stand for Russia, I stand for India, C stand for China and S stand for South Africa ठीक है ब्रिक्स को कैसे गठित किया गया था कैसे इसका formation हुआ था सब चीजों के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे ठीक है आईए सबसे पहले देखते हैं दोस्तों अगर मैप में देखें तो ग्रिक्स की countries कहां कहां पे situated है यह है यह रूश ठीक है यह रसिया है रूश है इसके बाद चायना आजाता है फिर यह है इंडिया थिक है तीनों ही country aja से आती है इसके बाद देखते हैं दोस्तों South Africa ठीक है जो एक African countries है ठीक है और इसके बाद South America की एक country है जिसका नाम है ब्राजील तो इस तरह टोटल five countries है अभी बर्तमान में ब्रिक्स में जो मिलके एक संगेठन बनाती है एक organization बनाती है ठीक है अगर बिक्स के कुछ और इंफोर्मिशन पर बात करें दोस्तों तो हम देखते हैं लगवग लगवग परसेंटेज ऑफ ग्लोबल जीडिपी यह पांच अपंटरी मिलके टोटल जो परसेंटेज अप्लोबल जीडिपी का कवर करती है वो है 26 परसेंट है 26 प्रसेंट जीडिप 2022 की बात की जारी 2022 का यह डाटा है ठीक है आप यहां देव सकते हैं इसमें अफ्रिका को नहीं सामिल नहीं किया गया है 26 परसेंट की अराउंड यह जीडिपी को कवर करती है ठीक है अगर हम बात करें ग्लोबल पॉपलेशन की तो उसमें भी लगवग 40 परसेंट पॉपलेशन क्योंकि आपको पता होना चाहिए यह जो संगठन है इसमें चाइना और इंडिया वर्ल्ड के दो सबसे ज्यादा पॉपलेशन वाले जो कंट्री है वह इसमें आते हैं ठीक है तो टोटल जो पॉपलेशन हो जाती है इन पांच देशों की मिला के काफी बड़ा संगठन है काफी महत थीम याद करनी है क्योंकि डारेक्टली प्रिलिम्स में थीम को पूछ लिया जाता है UPSC और स्टेट PCS के एक्जाम्स में भी पूछा जाता है बराबर से विक्स और अफ्रिका पारस परिख रूप से परिज विकास सारणिय विकास और समाविशी वहु पक्षबाद के लि उबर्ती अर्थ व्यवस्ताओं जैसे के ब्राजील रूस भारत चीन तथा साउथ अफ्रिका के समू का संशित रूप है जैसा कि हमने पढ़ा था हम इस्ट्री के बारे में जान रहे हैं कि ब्रिस को शिरुवात कैसे हुई थी वर्ष दो जार एक में एक ब्रेटिस अर्थ सास्त्री जिम ओ नील ने ब्राजील रूस भारत और चीन चार उभरती अर्थ व्यवस्ताओं इमर्जिंग एकनॉमी ठीक है ता वर्णन करने के लिए इस सब्द की रचना की ब्रिक सब्द की रचना की ठीक है बी आर आई सी ए पहले बताया ठीक है इंटिडूस किया आप है बेसिकली बर्च 2006 में विरिक्स विदेश मंत्रियों की पहली बैठक के दौरान इस समू को अपचारिक रूप दिया गया ठीक है जब ये सबसे पहले नाम आया ये कब आया 2001 में ठीक है और 2006 में जो फॉरेंड मिनिस्टर्स हैं इन सबी चारों पंठरिश के उनकी पहली बैठक संपन हुई ठीक है उसके बाद दोस्तों दिसंबर 2010 में तस्षीर अफरिका को यानि कि साउथ अफरिका को बिक जो गृप था चार देशों का उसमें सामिल किया गया आमत्रित किया गया जिसके बाद इस समूने संचित नाम वरिक अपनाया पनाया, विससे ये क्या बन गया, विक्स बन गया वीरिस जो इसका भी गत्तमान वरूप है आश की रेट में से किस नाम से जाना जाता है BRICS के नाम से जाना जाता है पोरम की अधर्षिता मतलब यह जो संगठन है इसकी चेर किस तरह बाटी जाती है वी आई सी एस जो नाम है उसके अकॉर्डिंग प्रतिवर्स परिवर्थित की जाती है ठीक है जैसे कि वी आर आई सी एस तो इस साल साउथ अफरिका में हुआ है तो जो नेक्स समिट होगा व सेंज किया जाता है ठीक है भारत ने अभी लेटेश 2021 में एक सिखर सम्मेलन की अधर्षिता की मेजवानी की थी ठीक है उदी हाल में दोस्तों क्या डपलमेंट हुआ है इसमे ब्राजील रशिया इंडिया चाइना और साउथ अफरिका ये पांचों कंट्री मिलके क्या बना लेकिन अभी हाल में 6 नए देसों को recognize किया गया है उनको इस संग्ठन में सामिल किया जाएगा और इस संग्ठन का विस्तार किया जाएगा वो 6 नए देस कौन-कौन से है जिनको सामिल करने की बात की जा रही है ठीक है अरजंटीना है यह साउथ अमिरका से आता है इजिप् शिया था चाइना था इंडिया था साउथ अफरिका था ठीक है अभी जो नए जो मेंबर हैं जो बनने जा रहे हैं वह कौन-कौन से हैं दोस्तों एक तो अर्जन्टीना को सामिल किया जया है ठीक है इसके अलावा यहां पर साउधी अरभिया ठीक है फिर यह जाता है यूए ठीक है ऐसे करके पांच नए और यहां पर चोटा सा इरान ठीक है तो यह पांच-छे नए देशों को विक्स में सामिल करने की बात की गई है ठीक है और इन देशों को जैसे सामिल कर लिया जाएगा तो अल्ड़ेटी फाइब कंट्रीस थे हमारे पास ठीक है और शिक्स और हो जाएंगे टोटल इंडोन टोटल विक कंट्री की संख्या कितनी हो जाएगी वह जाएगी दोस्तों 11 ठीक है तो अब यह हाल में इसमें न्यूज में था सब्सक्राइब कर देशों के संख्या पांच से बढ़ा कर कितनी कर दी गई है फंद्रेवे सिखर संबिलन में 11 कर दी गई है कितनी 11 ठीक है यह इसकी वैसे वह किस्तिति को बहतर बनाने की दिशा में एक खुस प्रयास को दरसाता है पॉलेडी काफी महत्कून ग्रूप है मिश्र इरान सवदी अरव सवक्तरव अमिराग इत्रोपिया और अर्जेंटीना ठीक है विक्स में सामिल होने से मध्यपूर्व अफिरका फदच्छन अमेरिका में किस समूव का प्रतनिजिब तो अब बढ़ जाएगा ठीक है तो यह बहुत महत्मून हो जाएगा आने वा देश हैं वो पूर्ण रूप से सदस्य बन जाएंगे ठीक है प्रारंविक्स सदस्य देशों में दो प्रमुक्ताएं समान थी बड़ी अर्थविवस्ता और उच्छ संभावित दिकासदर ठीक है बस्तारिस तो जो विर्क से आने वाले टाइम में यह एक कैसा होगा कुछ देश अभी किसमें संकट के दोर से गुजर रहे हैं जैसे के अर्जन्टीना आपको पता होगा अर्जन्टीना में अभी प्रॉब्लम चल रही है ठीक है काफी कंट्री है जो काफी अच्छा कर रही है जैसे के साओधी अरभिया यहां अर्थविवस्ता की जश्टी से एक अलग एजेंटे के विस्तार के संकेत दे सकता है ठीक है अलग ही अलग ही पर तो दोस्तों आज हमने डिसकस किया हमारा पूरा का पूरा बिर्त जो अभी जो समिट हुआ है 2023 ठीक है इसको हमने अभी डिसकस किया ठीक है इसमें हमने सारे फैक्च्छल इंफरमिशन को देखा आप यह जो टॉपिक है इसमें काफी सारे ऐसे कॉइंस हैं जिनको आपको नोट डाउन करना चाहिए तो आपको प्रेश्ट कर सकें ठीक है दोस्तों इसके अलाबा हमारी प्रेशियर्स कोचिन है ठीक है और आपको कोई बी कोर्स जॉइन करना हो ठीक है तो आप इन नमर्स पर क्र सकते हैं हमारे चल रहे हैं जो एस्ट्वेंट के लिए है या फिर जो उन लोगों के लिए भी है जो ग्रेज़िशन के फर्स्ट एयर में है और दूसरा है हमारा exam oriented advanced batch ठीक है जिसमें graduation कर चुके बच्चे जो aspirants है वो admission ले सकते हैं ठीक है तो आप यहां numbers पर call कर सकते हैं ठीक है वीडियो के regarding जो भी दोस्तों आपके suggestion हो वो हमें comment box में comment करिएगा इसके अलावा वीडियो को like करिए चैनल को subscribe करिए और वीडियो को दोस्तों के साथ share करिए thank you so much दोस्तों जैहिंड